So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने एनिमेटेड वीडियो देखा हमारी सेकंड पोएट्री का, उसी सेकंड पोएट्री का जिसको लिखने वाले हैं हमारे प्रिय स्टीफन स्पेंडर। उन्हीं का हम लोग आज लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं, लिटरेरी डिवाइस देखने वाले हैं और सेंट्रल आइडिया देखने वाले हैं। तीन मेजर एलिमेंट जो है इस पोएट्री के, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और बेटर अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं सेंट्रल आइडिया के बारे में। An elementary school classroom in a slum, यानी कि एक प्रारंभिक शिक्षा का विद्यालय है जो कि उसका कक्षे, उसकी कक्षा कक्ष का बात की जा रही है कि उसका क्लासरूम कैसा है, जो एक स्लम में यानी कि झुग्गी झोपड़ी में या कच्ची बस्ती में बसा हुआ है। इसको कंपोज करने वाले हैं स्टीफन स्पेंडर और वे ये बताते हैं इस कविता में, the poet expresses the condition of the poor children living in slum, यानी कि यहाँ पर कवि जो है वह व्याख्या करते हैं, वर्णन करते हैं कि क्या स्थिति है उन गरीब बच्चों की जो कि झुग्गी झोपड़ियों में या स्लम में रहते हैं। The children are in a very miserable condition, वे बच्चे बहुत ही दयनीय अवस्था में अपना जीवन जी रहे हैं, यानी उन्हें देख करके, उनके जीवन को देख करके किसी को भी दया आ जाए। Due to their poverty and illiteracy, उनकी गरीबी के कारण, पॉवर्टी का मतलब क्या होता है? गरीबी, उनकी गरीबी के कारण, और इलिटरेसी का मतलब होता है निरक्षरता। किसके कारण? निरक्षरता के कारण और गरीबी के कारण वे अपना ऐसा जीवन जी रहे हैं। The poet Stephen Spender wants the life of the slum children should be changed. और यहाँ पर हमारे कवि जो हैं स्टीफन स्पेंडर, वो चाहते हैं कि इन बच्चों का, जो झुग्गी झोपड़ियों में जो बच्चे रहते हैं, इनका जीवन जो है, इनकी लाइफ जो है शुड बी चेंज्ड, इन बच्चों का जीवन बदलना चाहिए, बेहतरी की तरफ बदलना चाहिए और बेहतर होना चाहिए। The pale faces of children express sadness, फीके पड़े से जो चेहरे हैं इन बच्चों के, वो दुख को दर्शाते हैं, सैडनेस को दर्शाते हैं। The children are physically very weak, शारीरिक रूप से, फिजिकली का मतलब क्या है? शारीरिक रूप से बच्चे बहुत ही कमजोर हैं। The poet wants that their poverty should be rooted and they should live a healthy and beautiful environment. तो पोएट यहाँ पर ये चाहते हैं कि उनकी पोएटी यानी कि जो गरीबी है उसे उखाड़ फेंकना चाहिए, रूटेड करना चाहिए, यानी जड़ से उखाड़ देना चाहिए। And they should live a healthy, यानी एक स्वस्थ जीवन जीना चाहिए उन्हें, और ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट में यानी सुंदर वातावरण में उन्हें अपना जीवन जीना चाहिए। The poet says that governor, inspector and visitor should do something to change their life. Poet कवि यहाँ पर ये कहते हैं कि गवर्नर जो है, इंस्पेक्टर जो है, विजिटर जो है, उन्हें कुछ ऐसा करना चाहिए कि उनके जीवन को परिवर्तित किया जा सके, उनके जीवन को बदला जा सके।
इन दिस वे, इस तरीके से the poet raises a big question, कवि जो है एक बहुत बड़ा प्रश्न लोगों के सामने उठाता है ओवर द करंट सिचुएशन और condition of the children living in the slum. वे बच्चे जिस परिस्थिति में अपना जीवन जी रहे हैं उस परिस्थिति में या उन बच्चों के जीवन पर यहाँ पर पोएट जो है एक बड़ा प्रश्न उठाते हैं। ठीक है गाइस, तो ये हमारा सेंट्रल आइडिया है। अब हम बात करने वाले हैं पोइट्री के बारे में। सेंट्रल आइडिया के बारे में हमें ये बताया जाता है कि कहानी या ये कविता है किस बारे में, इसकी थीम क्या है, ऐसा कौन सा विचार है जिस विचार के इर्द गिर्द या जिस विचार के आसपास ये कहानी लिखी गई है। तो इस कहानी में मूलतः दो विचार हैं। पहला विचार जो है वो उन बच्चों की स्थिति है, क्योंकि अधिकांश जो हमारी कविता है उसमें उन बच्चों की स्थिति पर ही व्याख्या की गई है। और दूसरा जो विचार है कि इन बच्चों को यहाँ से बाहर निकाला जाना चाहिए और बाकी के जो समाज के लोग हैं उनके साथ ये मिल करके जीवन जी सकें, ऐसी इन्हें अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, ऐसा इन्हें अवसर दिया जाना चाहिए। चलिए गाइस पोएट्री देखते हैं, पोएट्री को एंजॉय करते हैं। जितना एंजॉय करोगे उतनी लंबे समय तक याद रहेगी, जितना ऐसे घूर घूर के पढ़ने की लिखने की ज़्यादा कोशिश करोगे उतना ही जल्दी भूल जाओगे। इसलिए एंजॉय करो पोएट्री को, देखो कवि की नज़रों से देखो कि वो चीज़ों को कैसे देख रहा है, कैसे महसूस कर रहा है और कैसे करुणा का भाव उसके मन में उत्पन्न हो रहा है, कैसे वो उन बच्चों के दुख को महसूस कर पा रहा है। अगर आप उसको एक बार महसूस कर लेंगे तो लंबे समय तक आपको इस पोएट्री का और पोएट्री का सारा सारांश जो है वो ध्यान हमेशा रहेगा। Far far from gusty waves these children's faces, यानी कि तूफानी या झोंकेदार जो वेव्स है, लहरें हैं समुद्र की, उससे बहुत ही ज्यादा दूर है इन बच्चों के चेहरे। यानी कि तूफानी या झोंकेदार वेव्स का मतलब क्या है कि वो तो बहुत ही ऊर्जा से भरी हुई होती है और इन बच्चों के चेहरे बिल्कुल नीरस से, निढाल से, बेजान से दिखाई दे रहे हैं। लाइक रूटलेस वीड्स, जैसे कि बिना जड़ के, रूटलेस मतलब जिन्हें उखाड़ कर साइड में डाल दिया हो, वीड्स खरपतवार या व्यर्थ जंगली पौधे जो आ जाते हैं फसल के बीच में, उनकी तरह। इससे यहाँ कवि क्या कहना चाहता है, वीड्स क्यों कहा उसने बच्चों को, क्योंकि ये अवांछित है समाज के लिए। जो सोसाइटी है उस सोसाइटी में इनका कोई स्थान नहीं है, कोई इन्हें अपने समाज में या समाज की मूल धारा में कोई भी इन्हें स्थान नहीं देना चाहता। The hair torn around their pallor, बाल जो है वो बिखरे हुए हैं बेढंगे तरीके से उनके पैलर पर, उनके पीले चेहरे पर। The tall girl with her weighed down head, एक लंबी सी लड़की जिसका सर ऐसे झुका हुआ है। क्यों झुका हुआ है? क्योंकि वो दुखी है, वो उदास है, वो परेशान है, उसे समय पर उसकी आवश्यकताओं की चीज़ें नहीं मिलती हैं। मैं ये नहीं कह रहा उसकी इच्छाओं की चीज़ें नहीं मिलती, जो उसकी मूलभूत आवश्यकता है, रोटी हो गया, कपड़ा हो गया, मकान हो गया, एक डिसेंट सा घर हो गया रहने के लिए, एक अच्छा एनवायरनमेंट हो गया जिसमें अच्छे से सांस ली जा सके, अच्छे से इंसान रह पाए, जी पाए, उन सारी चीज़ों को वह महसूस करती है और उसके वजन से, उसके बोझ से, वेटेंट का मतलब क्या है, वेट का मतलब क्या है यहाँ पे, वेट का मतलब है वजन से, उस बोझ से उसका सर झुक गया है। The paper seeming boy, paper seeming boy का मतलब क्या है, पेपर की तरह बहुत ज्यादा, कागज की तरह बिल्कुल पतला दुबला सा एक लड़का है। विथ रेड्स आईज, जिसकी आंखें जो है बिल्कुल कैसी है, चूहे की तरह है। मुझे बताओ चूहे की आंखें क्या ढूंढती रहती है हमेशा, फटाफट से कमेंट करके बताओ। चूहा जो होता है जब घर में घुस जाता है तो उसकी आंखें क्या ढूंढती रहती है, या रसोई में घुस जाता है चूहा तो उसकी आंखें क्या ढूंढती है, फटाफट कमेंट करके बताओ मुझे। हाँ, तो रेड्स आईज, उसकी आंखें जो है बिल्कुल चूहे की जैसी आंखें हैं, बस कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ खाने को तलाश रहा है, क्योंकि वह इतना भूखा है, उसने इतने लंबे समय से पेट भर के खाना नहीं खाया कि वह इतना दुबला पतला हो गया है कि कभी उसकी तुलना एक पतले से कागज से कर दे रहा है कि इतना पतला है जैसे कागज हो, बिल्कुल इतना पतला है। और इतना पतला होने के साथ ही उसकी आंखें बस खाने को ढूंढती रहती है। The stunted unlucky hair of twisted bones recited a father's gnarled disease. अब यहां पर क्या है, स्टंटेड का मतलब है अविकसित, जो पूरी तरीके से विकसित नहीं हो पाई। अनलकी का मतलब होता है दुर्भाग्यशाली। हियर का मतलब होता है हेरिटेज, जो उत्तराधिकार में यानी अपने पिता से पुत्र को मिला हो, और क्या उत्तराधिकार में उसे क्या मिला है, पैसा, सोना, चांदी, धन संपत्ति नहीं मिला। ट्विस्टेड बोन्स, विकृत मुड़ी हुई हड्डियां, रिसाइटिंग जो कि वर्णन कर रही है, साफ तौर पर दिखा रही है कि उसके पिता की जो गांठदार बीमारी है वह उसे उत्तराधिकार में प्राप्त हुई है। यानी यहां पर कवि एक लड़के को देखता है जिसकी हड्डियां मुड़ी हुई, और हड्डियां क्यों मुड़ी हुई है, क्योंकि उत्तराधिकार में उसे अपने पिता से ये बीमारी ही मिली है, कोई सुख सुविधा नहीं मिली, कोई धन संपत्ति नहीं मिली, बल्कि ये बीमारी उसे अपने पिता से प्राप्त हुई है। ऐसे बच्चे को वह वहां पर देखता है। अब अगर हम वापस एक बार देखें कौन-कौन से बच्चे दिखे हमें, तो सबसे पहले हमें एक लंबी सी लड़की दिखी जिसका सर झुका हुआ है, दूसरा एक पतला सा कागज जैसा लड़का जिसकी आंखें खाना खोज रही है, तीसरा लड़का ये जिसकी मुड़ी हुई हड्डियां हैं और मुड़ी हुई हड्डियों के साथ साथ क्या है, इसे अपने पिता से उत्तराधिकार में यह बीमारी मिली हुई है। His lesson from his desk, उसकी डेस्क पर उसका जो लेसन है, जो पाठ है, जो वह पढ़ रहा है, at back of dim class, जो कि कहाँ है उसकी कक्षा और कहाँ है उसकी सीट और कहाँ है उसका लेसन, कक्षा में सबसे पिछले स्थान पर जहां बिल्कुल धुंधला सा उजाला है, डिम लाइट है, बिल्कुल कम रोशनी जहां पर है। One unnoted sweet and young, और एक अननोटेड ऐसा बच्चा जिस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है, बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही छोटा सा, बहुत ही छोटा सा प्यारा सा बच्चा पीछे की ओर और एक बैठा हुआ है। His eyes live in a dream, और उसकी आंखें बस सपनों में खोई हुई है। कक्षा में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, क्या बात हो रही है, क्या बात नहीं हो रही है, उसे कोई मतलब नहीं। उसकी आंखें बस दिवा स्वप्न में, खुली आंखों से वो सपना देख रहा है, दिवा स्वप्न में उसकी आंखें किसी अन्य ही संसार में, किसी दूसरे ही संसार में खोई हुई है, क्योंकि उसका वास्तविक संसार जो है वो जीने के लायक नहीं है। वो ऐसी स्थिति में बैठा नहीं है कि वास्तविक संसार को वो अच्छी तरीके से एंजॉय कर पाए या उसमें बहुत ही हंस के, प्रसन्न होके, ऊर्जावान होके अपना अध्ययन कर सके। ऐसा माहौल उसे वहां पर नहीं मिल रहा है। His eyes live in a dream, उसकी आंखों में दिवा स्वप्न चल रहे हैं। किसके? ऑफ स्क्विरल्स, गिलहरियों के गेम, गिलहरियों के खेल कि गिलहरी देखो गिलहरी कैसे खेलती है, भाग के ऐसे चढ़ जाती है और फिर कोटर में घुस जाती है, फिर खाने को कुछ मिलता है तो मुंह में जमा करती रहती है। यही सब उसके दिमाग में चल रहा है। इन ट्री रूम, जो ट्री के अंदर कोटर होता है उसके अंदर, अदर देन दिस, और इसके अलावा अन्य। ऑन सॉर क्रीम वॉल्स, अब क्या हुआ, अब तक हमें यह बताया गया कि कक्षा कक्ष में विद्यार्थी कैसे हैं। कक्षा कक्ष जो है ना, पूरा क्लासरूम जो है, उसमें कैसे कैसे किस किस तरह के, किस किस प्रकार के, भिन्न भिन्न प्रकार के विद्यार्थी वहां बैठे हैं। लेकिन जिस कक्षा में वे बैठे हैं वह कक्षा कैसी है, उस कक्षा का वातावरण कैसा है। तो ऑन सॉर क्रीम वॉल्स, अप्रिय या असुहाने, खट्टे पड़े से बेकार सी जो क्रीम वॉल्स हैं, क्रीम कलर की जो वॉल्स हैं, डोनेशंस और उन पर लगे हुए डोनेशंस हैं, यानी कि दान में दी गई वस्तुएं हैं। उसमें सबसे पहला क्या है, शेक्सपियर्स हेड, तो एक चेहरा है, एक शेक्सपियर का फोटो लगा हुआ है वहां पर। क्लाउडलेस एट डाउन, सुबह के समय में, उषा काल में, भोर के समय में आकाश दिखाया गया है जिसमें बिल्कुल भी बादल नहीं है। तो एक चित्र तो है शेक्सपियर का, एक चित्र है गुड मॉर्निंग का without clouds, clouds, civilised dome riding all cities, बड़े बड़े गुंबद वाले बड़ी बड़ी इमारतें बनी हुई है जो सभी शहरों में दिखाई देती है, ऐसे चित्र लगे हुए हैं। बेलिड फ्लावरी टायरोलिस वैली, और घंटियों से बजती हुई या घंटियां लटकी हुई, फ्लावर से, फूलों से भरी हुई टायरोलिस वैली ऑस्ट्रिया के अंदर एक वैली है, एक घाटी है जिसका नाम है टायरोल घाटी या टायरोलिस वैली जिसे English में कहा जाता है, ठीक है। तो ऐसी घाटी का एक सुनहरा चित्र जो आंखों को प्रसन्न करने वाला हो, मन को शांति देने वाला हो, ऐसा एक चित्र लटका हुआ है। वन ओपन हैंडेड मैप, और तानाशाहों के द्वारा अपनी इच्छा के द्वारा बनाया गया संसार का नक्शा, मतलब कुल मिलाकर के संसार का नक्शा, यानी कि एक चीज अगर मैं यहाँ पे और देखूं, पांचवी चीज तो एक मैप है। तो टोटल पांच चीजों के चित्र हैं। अब इन पांचों चीजों को समझो। शेक्सपियर किस चीज के लिए फेमस है? अपने लिटरेचर के लिए। लिटरेचर तो इन बच्चों के जीवन से कोसों दूर है भाई। लिटरेचर कौन पढ़ता है मुझे एक बात बताओ? जिसका पेट भरा हो, जिसको शाम के टाइम में शांति से बैठा है, आराम से कॉफी की चुस्कियां ले रहा है, वो बैठ करके लिटरेचर पढ़ता है अपना टाइम पास करने के लिए। पुराने ज़माने के लिटरेचर का मतलब क्या था? ये आप जो फ़ोन पे स्क्रॉल करते हो, टीवी देखते हो, वेब सीरीज देखते हो, ये सारी चीज़ें पहले देखने के लिए थी नहीं, लिख दी जाती थी, छाप दी जाती थी, फिर उन्हें लोग पढ़ते थे। तो आज की तारीख में फ़ोन चला के टाइम पास करते हैं, पहले ऐसे अपना टाइम एंजॉय करते थे। हालांकि पढ़ना ज़्यादा बेहतर था क्योंकि उससे जीवन में नया कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। तो ये चीज़ जो है इन बच्चों के जीवन से कोसों दूर है। यहाँ पर जो इनको सुबह दिखाई दे रही है, सुबह सुबह एकदम से बंदा यूं सो के उठे, मस्त एकदम झुग्गी झोंपड़ी में, खिड़की के बाहर देखे तो उसे ये भोर का दृश्य तो दिखाई नहीं देगा। नाली में कचरा पड़ा है, पूरी नाली जाम है, एक लंबी सी सांस ले सुबह की ताज़ा हवा के लिए और सारी गंदी हवा उसके अंदर पेट में जा रही है, वो क्या है बोले बाढ़ में गई ऐसी अच्छा दृश्य देख करके और ये सांस लेना, बोले इससे तो ये सारी की सारी गंदगी और अंदर जा रही है। तो ये जो है ये सारी चीज़ें कॉन्ट्रास्ट कर रही हैं। बड़े बड़े शहर दिख रहे हैं, डोम दिख रहे हैं, गुंबद दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ तो झुग्गी झोपड़ियाँ हैं, तरपाल से बने हुए ऐसे घरों में वो लोग रह रहे हैं। फ्लावरी टायरोलिस वैली, कहाँ वहाँ सुंदरता है, आसपास सारी तरफ गंदगी फैली हुई है। मैप जो है ऐसा लग रहा है कि पूरा खुला है, आप दुनिया में कहीं भी जा सकते हो, लेकिन आप कहीं भी जा तो सकते हो, आपको वहां जाने के बाद स्वीकार कौन करेगा? कोई आपको स्वीकार करने को तैयार नहीं। तो देखने को तो दुनिया इतनी बड़ी है, लेकिन उनके लिए तो दुनिया उनका स्लम जो है, इतनी सी उनकी दुनिया है, उससे बाहर उनके लिए कोई स्थान है ही नहीं। ठीक है, ये सारे के सारे गूढ़ वाक्य जो है, गूढ़ अर्थ यहाँ पर बताए गए हैं इनके माध्यम से। Awarding the world its word, यानी कि ये सारी की सारी चीजें संसार को अवार्ड कर रही है, प्रोत्साहित कर रही है, उसे पुरस्कार दे रही है कि देखो कितना बढ़िया संसार है। तो ये सारी की सारी चीजें वह संसार जैसा कि विजेताओं ने अपने हिसाब से बांटा है, यानी कि संसार को इतना बढ़िया संसार होने पर बधाई दे रही है। एंड येट, और फिर भी, फॉर दीज चिल्ड्रन, इन बच्चों के लिए, कौन से बच्चे जो स्लम में रह रहे हैं, दीज विंडोज, ये जो चित्र रूपी खिड़कियां हैं ना जिससे वो बाहर के संसार को देख रहे हैं, नॉट दिस मैप, ये मैप नहीं, देयर वर्ल्ड, ये मैप कहीं से भी उनका संसार नहीं है, क्योंकि मैप में तो बहुत सारी चीजें हैं, सुंदर घाटियां हैं, सुंदर पहाड़ हैं, समुद्र तट है, जंगल है, रेगिस्तान है, पचासों चीजें हैं।
सुंदर शहर हैं, महानगर हैं, हाँ, लेकिन उनके लिए क्या है? उनके लिए तो उनके जीवन में बस यही कच्ची झुग्गी झोपड़ी है और क्या है। Where all the futures painted with a fog, यानी कि उनका भविष्य पूरी तरीके से पेंट किया गया है फॉग के द्वारा, कोहरे के द्वारा धुंधला है, पूरी तरह से अनिश्चित है, कोई भी स्पष्टता वहां पर दिखाई नहीं दे रही कि जीवन उनका आगे कैसा होने वाला है। A narrow street sealed in with a lead sky, एक पतली सी सड़क जो आगे जाकर बंद हो जाती है एक तरफ से, विद अ लीड स्काई, नीला धूसर सा, यानी कि धूल मिट्टी से भरा हुआ पूरा आसमान ही उन्हें दिखाई देता है। ये जो देखा था ना हमने पिछले स्लाइड पे कि सुबह सुबह का भोर का समय है, क्लाउडलेस स्काई दिखाई दे रहा है सूर्योदय से पहले, ऐसा कुछ नहीं है। उनके लिए संसार कैसा है? संसार में उनके लिए आसमान जो है वो धूल मिट्टी से भरा हुआ है और जिस गली में वो जा रहे हैं वो आगे जाकर एक जगह पर बंद हो जाती है, और वो बंद कहाँ पर हो रही है? जहां से बाकी संसार की शुरुआत हो रही है। यानी कि ये लोग यहीं रह पाएंगे, इससे कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे, ऐसा भाव हमें पता चलता है। फार फार फ्रॉम रिवर्स, बहुत दूर हैं ये लोग नदियों से, केप्स अंतरीप से, एंड स्टार्स ऑफ वर्ड्स, और शब्दों का जो संसार है, शब्दों के जो सितारे हैं उनसे बहुत दूर है। श्योरली, निश्चित रूप से, शेक्सपियर इज विकेड, यानी कि शेक्सपियर जो है इन बच्चों के लिए पूरी तरीके से अर्थहीन है, बल्कि उनको मोक कर रहा है, चिढ़ा रहा है उनको, ये तकलीफ पहुंचाने वाली बात। अब आप लोगों को मान लो आपके पेरेंट्स अकेले कहीं घूमने नहीं जाने देते कि मैम चार दोस्त घूमने जाना चाहते हैं कुल्लू मनाली, आपके घर वालों ने बोला है कहीं नहीं अकेला कहाँ, और मैं आकर के आप चारों के बीच में बैठ जाऊं, पता है मैं अपने तीन दोस्तों के साथ जाके आया कुल्लू मनाली, क्या मज़ा भाई, क्या पहाड़ियाँ, क्या चोटियाँ, क्या सुंदर दृश्य, खाना पीना इतना सस्ता, रहना इतना सस्ता, मजे आ गए एकदम। तो आपको ये लगेगा कि यार देखो <laughs> हम जा नहीं सकते ना, तो प्लीज़ बता भी मत अब, क्योंकि बताएगा तो और जान जलेगी कि यार भाई बता क्यों रहा है, एक तो वैसे ही जाने को नहीं मिल रहा, घर वाले वैसे ही परमिशन नहीं दे रहे जाने की। तो वही स्थिति यहाँ पर है कि बच्चों को आप शेक्सपियर का चेहरा तो दिखा रहे हो, लेकिन क्या वो अपने जीवन में कभी ऐसा सहज टाइम जी पाएंगे कि वो आराम से बैठ के, आराम से नौकरी चल रही है, दोनों वक्त का अच्छा खाना मिल रहा है, अच्छे कपड़े मिल रहे हैं, आराम से बैठ के लिटरेचर पढ़ पाएंगे? ये तो संभव ही नहीं है। The map a bad example, और ये जो मैप है एक बहुत ही बुरा उदाहरण है। With ships and sun and love tempting them to steal, जहां पर उन्हें बड़े-बड़े जहाज दिखाई देते हैं, जहां पर उन्हें सूर्य दिखाई देता है, जहां उन्हें प्रेम दिखाई देता है, और वे ये सारी की सारी चीजें जो बहुत ही सुंदर है, बहुत ही लुभावनी है, प्रलो-, प्रलोभित करती है किसी भी इंसान को, ललचा लेती है कि आओ और इन्हें चुरा लो या चुपके से इन चीज़ों को लेकर भाग जाओ। उसके लिए इन बच्चों को वो चीज़ें प्रेरित करती हैं। इसलिए ये सारी की सारी चीज़ें उनके लिए बहुत ही बुरा उदाहरण है, अच्छा उदाहरण नहीं है, क्योंकि अगर आप उन्हें वैसा जीवन दे नहीं सकते तो वैसा जीवन देने के लिए आप वादा भी मत कीजिए या ऐसी कोई चीज़ दिखाइए भी मत जिससे उनके दिमाग में ऐसे कोई विचार आए। For lives that slyly turn in their cramped holes, जीवन जो है, जीवन के लिए दैट स्लेली चालाकी से टर्न इन यानी कि बंद हो गए हैं, देयर क्रैम्प्ड होल्स उनके सकड़ी या तंग जो उनकी गलियां हैं, मांद जो है, छोटे-छोटे उनके घर जो हैं, उनमें उनका जीवन पूरी तरीके से चतुराईपूर्ण तरीके से बंद कर दिया गया है कि वे उस मांद में ही रहें, वे उस अपने इलाके में ही जिए, उससे बाहर कभी ना निकल पाए। From fog to endless night, यानी कि कोहरे से लेकर अनंत चलने वाली रात्रि तक, कभी खत्म ना होने वाली रात, ऐसी रात जो कभी खत्म नहीं होगी। आपके लिए कल सुबह सूरज उग जाएगा, कल सुबह सूर्योदय हो जाएगा, सुबह हो जाएगी, लेकिन ये एक ऐसे अनंत अंधकार में क्षेत्र में, स्थान में अपना जीवन जी रहे हैं कि ये कभी इस अंधकार से बाहर ही नहीं निकल पाएंगे। और इनकी शुरुआत कहाँ से हुई? इस धुंध से हुई, जहां पर कोहरा था, कुछ भी अस्पष्ट नहीं था। ये चलते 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 उस जीवन में कब लिप्त हो जाते हैं कि जब इन्हें स्लम में ही अपना पूरा जीवन जीना पड़ता है, इनकी नियति तय हो जाती है, इनको खुद को पता नहीं चलता, क्योंकि जब इनके जीवन में उन चीज़ों की शुरुआत हो रही होती है तो ये गहरे कोहरे में, धुंध में अपना जीवन जी रहे होते हैं। On their slag heap these children, यानी कि जितना भी कूड़ा कबाड़ा गंदगी है उनके ढेर में ये बच्चे, where skins peeped through by bones and spectacles of steel with mended glass, यानी कि इनका जीवन, ये जो गंदगी भरे क्षेत्र में ये बच्चे अपना जीवन जी रहे हैं, इन्होंने चमड़ियां पहन रखी हैं जो इनकी, जिनसे इनकी हड्डियां बाहर झांक रही हैं, मतलब इतने पतले हैं कि बस स्किन है और स्किन के नीचे सीधी हड्डी है। इसका मतलब पूरी तरह से कुपोषित हैं, मेलन्यूरिश्ड हैं, यानी कि इनको प्रचुर मात्रा में ठीक तरीके से संतुलित आहार खाने को नहीं मिलता है। और स्पेक्टिकल्स और इनके चश्मे जो हैं वो स्टील के टूटे हुए चश्मे हैं, यानी कि स्टील की उसकी रिम है और अंदर टूटे हुए ग्लास लगा करके वे अपना काम चला रहे हैं, like bottle bits on stones. और उनके चश्मे बिल्कुल वैसे दिखाई दे रहे हैं जैसे हम किसी कांच की बॉटल को अगर स्टोन पे फेंक के, पटक के अगर तोड़ देते हैं तो कैसे दरार आ जाती है उसमें, वैसे ही दरार वाले चश्मे इन बच्चों ने पहन रखे हैं। All of their time and space are foggy, उनका जितना भी समय है, जितना भी स्थान है, पूरा का पूरा कोहरे से भरा हुआ है, अस्पष्ट है। स्लम यानी फ्लॉगी स्लम में है, यानी कि धुंधरे कोहरे में भरे हुए उस स्लम में, झुग्गी झोपड़ियों में उनका जीवन है। So blot their maps with slums as big as doom. कितने कलंक की बात है उन सारे मैप्स के लिए जो अमीरों ने बड़े-बड़े मानचित्र बनाए ना, यहाँ देखो इतनी बड़ी बिल्डिंग है, यहाँ देखो इतनी बड़ी बिल्डिंग है, इन सब के लिए, बड़ी बिल्डिंग वालों के लिए कितने कलंक की बात है कि यहाँ पर डूम यानी बर्बादी या नरक जितने बड़े-बड़े स्लम या झुग्गी झोपड़ियां भी यहाँ पर बसी हुई है। अब यहाँ तक हमारा जो कवि है वो यहाँ तक भर गया है अपने दुख से, अपनी पीड़ा से, अपने करुणा से। यार क्या जीवन है इन बच्चों का, कितने वंचित तरीके से ये लोग अपने जीवन को जी रहे हैं। मूलभूत आवश्यकताएं जो है इनकी पूरी नहीं हो पा रही। तो जब मैंने कहा था, कई बार मैं अपने लेक्चर्स में कहता हूँ कि जब आप बिल्कुल निचले पायदान पे खड़े होते हो ना, तो सबसे बढ़िया स्थिति होती है। पता है क्यों? क्योंकि उससे नीचे जाने के लिए और कुछ है ही नहीं, वहां तो अपन खड़े ही हैं। तो वहां से एक ऐसी आशा, एक ऐसी उम्मीद की किरण शुरू होती है जो आपको बताती है कि नीचे नहीं जा सकते तो अब ऊपर बढ़ना शुरू करो। यही हमारे कवि के साथ हो रहा है कि वो जितने निचले पायदान पे आ सकता था वो आ गया, जितनी दयनीय स्थिति से अवगत करा सकता था उसने करा दिया। अब वो केवल आशा कर रहा है, उम्मीद कर रहा है कि इन बच्चों का जीवन बेहतर होना चाहिए। अनलेस गवर्नर, इंस्पेक्टर, विजिटर, या तो जब तक ऐसा नहीं कर देते, गवर्नर, इंस्पेक्टर या विजिटर जो है वे ऐसा नहीं कर देते, this map become their window. जब तक ये मैप जो है, जब तक ये संसार जो है इन बच्चों के लिए विंडो नहीं बन जाता, जब तक ये लोग मिलकर के इस संसार को, इस मैप को इन बच्चों के लिए विंडो नहीं बना देते, और ये जो खिड़कियां हैं, ये जो विंडोज हैं, that shut upon their life, और अगर वे उनके जीवन में इन्हें इससे बाहर नहीं निकालते हैं स्लम से, और बल्कि उन खिड़कियों को बंद कर देते हैं, जैसे कि कैटाकॉम्बस हो। कैटाकॉम्बस किसे कहते हैं? तहखाने में बनी हुई खबरें, यानी कि जमीन से नीचे तो पहले ही है। तहखाने का मतलब क्या है? जमीन से नीचे, और कब्रों का मतलब उसमें भी जमीन के नीचे, तो जमीन के नीचे के भी नीचे दबे हुए हैं ये बच्चे। तो ये इस तरीके से बंद हो जाएंगे जैसे कैटाकॉम्बस में तहखानों में सारे के सारे लोग जो है वो बंद रहते हैं। आगे वो उम्मीद करते हैं break oh break open till they break the town. खोल दीजिए इन्हें, खोल दीजिए, तब तक खोल दीजिए जब तक कि ये बाहर निकल के उस टाउन में अपना जीवन नहीं जी लेते। And show the children to green fields, और इन बच्चों को हरे मैदान देखने दीजिए। And make their world Run azure on gold sands, और इन बच्चों को इस संसार में दौड़ने दीजिए नंगे पैर, जो खुली रेत है, कौन से कलर की, सुनहरे कलर की, गोल्ड कलर की जो सैंड है, उन पर इन बच्चों को दौड़ने दीजिए, भागने दीजिए। एंड लेट देयर टंग्स, और आइए उनकी जबानों को, उनकी जीभों को चलने दे, दौड़ने दे। रन नेकेड इनटू बुक्स, किताबों में नंगी ही चलने दे, यानी कि जो किताब जहां से जो पढ़ना चाहे इन्हें पढ़ने दे, इन्हें पढ़ने का वो अवसर प्रदान करें। And green leaves open history there whose language is the sun, और हरी पत्तियां उनके सामने खोले सारी हिस्ट्री को, जिसकी भाषा जो है वह सूर्य है। अब यहां पर देखो बेटा, ग्रीन लीव्स का मतलब है पर्यावरण और व्हाइट लीव्स का मतलब है बुक्स, किताबें। तो उन्हें the white and the green leaves open history, यानी कि सफेद और हरी किताब पत्तियां जो है उनके सामने इतिहास को खोले। देयर उनके सामने, whose language is the sun, जिनकी लैंग्वेज क्या है, सन। सन यहां पर शक्ति को भी दर्शाता है और सूर्य के समान गर्माहट यानी जोश को भी दर्शाता है। एक चीज को और दर्शाता है, नॉलेज को। और नॉलेज का मतलब केवल किताबी ज्ञान नहीं, किताबी ज्ञान भी प्लस व्यवहारिक ज्ञान भी, हर तरह के ज्ञान को ये बच्चे प्राप्त कर सकें उसके लिए यहाँ पर हमारे कवि जो हैं गवर्नर से, इंस्पेक्टर से, विजिटर से प्रार्थना करते हैं कि आइए, और ये जो खिड़कियां लगा रखी है ना आपने, ये शेक्सपियर का चित्र लगा रखा है, मैप लगा रखा है, या तो इन खिड़कियों को बंद कर दो और इनको बिल्कुल कैटाकॉम्बस की तरह अंडरग्राउंड कवरेज जो होती है उसकी तरह गाड़ दो, और नहीं तो इनको यहाँ से बाहर निकालो, इनको खुली रेत पे भागने दो, इन्हें खुली हवा को महसूस करने दो, इनकी जबानों को चलने दो उन पत्तियों पर। कौन सी पत्तियों पर? हरी पत्तियों पर और सफेद पत्तियों पर, और इन्हें वैसा जीवन जीने दो जैसा कि सन जो है वह हमें अलाउ करता है अपना जीवन जीना। ठीक है गाइस, तो ये हमारी पोएट्री है। अब हम बात कर रहे हैं लिटरेरी डिवाइसेस के बारे में। तो लिटरेरी डिवाइसेस में सबसे पहले स्टेंजा में हमें सिमली मिलती है, जहां बच्चों को कंपेयर किया गया है रूटलेस वीड से, है ना, क्योंकि यहाँ पर लाइक का इस्तेमाल हो गया तो यहाँ पर रूटलेस वीड के लिए क्या आ गया, सिमिली आ गया। फिर आ गया मेटाफर, बॉय को कंपेयर किया गया है पेपर की तरह, ठीक है, कि इतना पतला है जैसे कागज ही बैठा हो, he is thin paper seeming boy, तो पेपर सीमिंग बॉय उसे एक सीधा कह दिया गया। यहाँ पर like as, as like as नहीं आया तो सिमिली ना होकर के मेटाफर हो गया। रिपीटिशन, किसी भी एक शब्द को दो अथवा दो से ज्यादा बार अगर इस्तेमाल किया जाता है तो वहां रिपीटिशन होता है। जैसे यहाँ पर फार वर्ड का इस्तेमाल वाक्य में, आ, कविता में सबसे पहले ही दो बार हो गया था, far far from the gusty waves के अंदर। सेकंड स्टेंजा के अंदर वॉल जो है उन्हें डिस्क्राइब किया गया है डल, as sour cream, ठीक है, तो यहाँ पर मेटाफर हुआ है। The future of the kids is described as limited, और बच्चों का जो भविष्य है उसे बहुत ही लिमिटेड डिस्क्राइब किया गया है। उसके लिए क्या वर्ड यूज हुआ था, कौन सी लाइन थी, narrow street sealed with a lead sky. तो यहाँ पर दोनों जगह पर मेटाफर हुआ है। एजोनेंस कब होता है, जब किसी वॉवल साउंड का बार बार प्रयोग किया जाए, जैसे बैलेड और फ्लावरी, दोनों में ई शब्द का बार बार प्रयोग हुआ है। फिर टायरोलीज के अंदर हुआ है, फिर वैली के अंदर हुआ है। तो ई जो है वो क्या है, हमारा वॉवल साउंड है। वॉवल साउंड कौन कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू वाले साउंड वॉवल साउंड होते हैं। इनका बार बार अगर पुनरावृत्ति होती है तो वहां एजोनेंस होता है, ठीक है गाइस। नेक्स्ट है यहाँ पर allusion, refer to well known person और प्लेस, जहां पर किसी भी जाने माने या परिचित, जिसको लोग जानते हैं, दुनिया जानती है, उसका इस्तेमाल किया जाता है रेफरेंस के लिए। जैसे यहाँ शेक्सपियर का हेड है या फिर टायरोलीज वेरी है, टायरोली वैली है। रिपीटिशन वापस वही, इसमें भी वापस फार फार आया था, far far from the rivers के टाइम में फार फार आया था, ठीक है। स्टेंजा थ्री के अंदर मेटाफर है, their homes are very small like holes, ये लाइक आ गया, ठीक है, तो क्रैम्पेड होल्स कहा गया उसे, तो लाइक होल्स तो नहीं कहा गया, सीधा क्रैम्पेड होल्स कहा गया, तो इसका मतलब यहाँ पर मेटाफर हुआ। क्रैम्पेड लाइक होल्स होता तो सिमिली हो जाता। फिर सिमिली आ गया, देयर रिपेयर्ड स्पेक्टिकल्स, अब यहाँ पर लाइक का इस्तेमाल हुआ, like bottles bits on stones, तो सिमिली हो गया। एलिट्रेशन कब होता है, जब भी किसी कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन हो। कॉन्सोनेंट साउंड का जब रिपीटेशन होता है, यानी कि व्यंजन ध्वनि, जब व्यंजन ध्वनि की पुनरावृत्ति होती है तब हम कह देते हैं भैया यहाँ पर एलिट्रेशन हुआ है। जैसे कि फ्रॉम फ्रॉग, फ फ, दोनों जगह फ का साउंड रिपीट हुआ है। चौथे स्टेंजा के अंदर books and natures are expressed in form of white and green leaves. अब यहाँ पर बुक्स को और प्रकृति को, तो बुक्स को तो बताया व्हाइट और नेचर को बताया ग्रीन लीव्स की तरह, तो white, the white and the white green leaves open, the white and green leaves open, वहां पर क्या हो गया, मेटाफर हमारा हो जाएगा। एनाफोरा कब होता है कि जब हम रिपीट करते हैं वर्ड्स को दो कंसेक्यूटिव लाइंस में, ठीक है, तो जब लगातार दो लाइनें आ रही है और उसके अंदर कोई शब्द बार बार रिपीट हो रहा है स्टार्टिंग के अंदर, जैसे रन अजोर और रन नेकेड, तो इन दोनों ही शब्दों में रन शब्द को एज it is प्रयोग कर लिया गया, तो यहाँ पे एनाफोरा हो गया। ब्रेक और ब्रेक के अंदर सीधे तौर पर हमें रिपीटेशन दिखाई दे रहा है, क्योंकि ब्रेक और ब्रेक दोनों शब्दों को एक ही लाइन में बार बार इस्तेमाल किया गया है। एनाफोरा में दोनों लाइन अलग अलग है, पहली लाइन और दूसरी लाइन, पहली लाइन में रन आया और दूसरी लाइन में भी रन आया, तो ब्रेक और ब्रेक और रन रन में अंतर है। तो जब दो लाइनों में आता है तो एनाफोरा, जब एक ही लाइन में दो वर्ड यूज होते हैं तो फिर रिपीटेशन का इस्तेमाल वहां पर किया जाता है। यही हमारा वहां पर लिटरेरी डिवाइस बनता है, फिगर ऑफ स्पीच भी आप इसे कह सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आज का लेक्चर बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा आपको, है ना। तो एक छोटा सा होमवर्क दे देता हूँ कमेंट बॉक्स के लिए। चलिए, suggest some ways to get these children out of this situation. आप मुझे 3 से 5 ऐसे तरीके बताइए जिनसे इन बच्चों को इस परिस्थिति से बाहर निकाला जा सकता है। 3 से 5 ऐसे कौन से रास्ते हो सकते हैं जिससे आप इन बच्चों को इस स्थिति से बाहर निकाल सकते हैं। अगर आपको पता है, आप सोच सकते हैं, समझ सकते हैं, तो मेरे साथ शेयर कीजिए। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.